मैं देख रहाता हूं वहाँ पर दो-तीन लड़के खड़े थे वो मेरे भाशन को सुन रहे थे और मैंने कहा कि नरेंद्र मोदी ने अपने आपको चौकीदार बोला है और उन दो लड़कों ने एकदम कहा चौकीदार वहां से वो प्यारा नारा चालू हुआ शत्तिस गड़के दो युवाओं ने अजीब सी बाते देखो जो अवाज जो अवाज हिंदुस्तान के दिल में होती है जो शब जो शब जो अवाज हिंदुस्तान के दिल में होती है दो युवाओं के दिल में जो बात थी, अंत में वो हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री को भी सुननी पड़ती है, सचाई से कोई नहीं बच सकता, कितना भी बड़ा हो, प्रधान मंत्री हो जो भी हो, सचाई से नहीं बच सकता, सचाई समने आती है, और सचाई समने आ गई, अच्छा है, दूसरी बार, यह तो पब्लिक मीटिंग है, आप कोशिश कीजिए, ट्राई करना आज शाम को, पब्लिक मीटिंग में तो होगा, यहां पे हमारे कॉंग्रेस के कार्य करता, मगर आप एक और चीज ट्राई करना शाम बस चोकिदार बोलना देखो क्या होता है, एकदम चोरे, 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 पूरा हिंदुस्तान जानता है, अच्छा देखिए, जबुलपूर से भी चोरी की, आप सोचते हो, कि सिर्फ राफाईल मामले में चोरी हुई है, 30,000 क्रोड रुपए अने लम मानी को दिया, आप य नरेंद्र मोदी जी ने में, अब मैं आपको बताता हूँ कैसे, देखिए, एचेल, सरकारी कंपनी, 70 साल से हवाय जहाद बना रही है, मिग हवाय जहाद, मिराज, जाइगवार, हवाय जहाद बनाती है, नरेंद्र मोदी ने, दुन्या का सबसे बड़ा डिफेंस कॉंट्र एचेल कंपनी से छीना, और पूरे देश में, मैं कहता हूँ, बाकी लोग कहते हैं, कि एचेल कंपनी को बन ट्रैक मिलना चाहिए था, सरकारी कंपनी है, उसको कॉंट्रैक मिलना चाहिए था, मगर अने लंबानी को नरेंद्र मोदी ने दिया, 526 करोड का हवाईजास, 1600 करोड रुपए में, फ्रांस को दिया, हवाईजास हिंदुस्तान में बनना था, अब फ्रांस में बनेगा, फ्रांस के राश्टरपती ने कहा है, नरेंद्र मोदी ने मुझे साफ बोला, कि सरकारी कंपनी हेल को परे करो, कि सन्यलंबानी को सामने आओ, और ये 1600 करोड रुपए लेंगे, 526 मत मांगना, मगर आप सोचिए, ये सिर्फ हवाईजास नहीं है, फाइटर एरक्राफ्ट है, मगर फाइटर एरक्राफ्ट बंबी गिराता है, फाइटर एरक्राफ्ट में कैनन भी होती है, उसमें और्डिनेंस भी होता है, उसके जो हत्यार है, राफाईल हवाईजास के जो हत्यार है, जो बं है, आपको मालू हो कहां बनते हैं, आपके यहां बनते हैं, यहां जो बंद कर रखा है, नरेंद्र मोदी ने 5,000 लोगों को यहां रोजगार देते हैं, पहले जो 20,000 लोगों को यहां रोजगार मिलता थ राफाइल हवाई जहाज का कॉंट्राइक आता हिंदुस्तान में ओर्डिनंस का कॉंट्राइक आता तो यहां पर फिर से 20,000 लोगों को रोजगार मिलता है एक लाक सुरी एक लाक लोगों को यहां रोजगार मिलता था फिर से उससे जादा लोगों को रोजगार मिलता मगर न अगली बार नरेंद मोदी जी आएंगे बाशन देने आएंगे अब उनसे पूछना भाईया 30,000 क्रोड रुपे आपने अने लंबानी के जेव में डाले जरा ये बताईए चौकिदार जी अने लंबानी ने आपको क्या दिया क्या दिया आपको 30,000 क्रोड रुपे उसके जेव में डाले चौकिदार जी अरे लंबानी ने चौकिदार को क्या दिया ये जरा बताईए ये पूछना उनसे बाई और बेनो पाँच लाक पच्पन हजार क्रोड रुपे इस चौकिदार ने पंदरा लोगों को दिया है नाम बता देता हूँ आप देखिए नाम आप जानते हो नीरव ललित मेहुल विजय अनिल देखिए सब कुछ जानते हो आप लोग पंदरा लोगों को पाँच लाक पच्पन हजार क्रोड रुपिय दिये आपसे कहा था 15 लाग रुपे हर बैंक अकाउंट में माता जी आपको मिले 15 लाग बैंक अकाउंट में मिले पहले मोधी जी कहते थे मैं प्रधान मंत्री नहीं हूं कि मैं आपका बेटा हूं कि चोकिदार हूं आपके बैंक अकाउंट में पंद्रा लाग रुपए डालूंगा प्राधान मंत्री प्रधान मंत्री बने कहते वही आप कौन हो मैं तो अन्य लंबानी की बैंक अकाउंट में पैसा डालूंगा अन्याए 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 पात साल अन्याए किसानों के साथ अन्याए माताओ बेनों के साथ अन्याए युवाओं के साथ अन्याए अन्याए की सरकार है नरेंद्र मोदी ने जूट बोला उन्होंने आपसे बोला कि 15 लाक रुपए देंगे मैं आपको सच्चाई दिखाना चाहता हूँ पैसे की इस देश में कोई कमी नहीं है पैसा है मगर पैसा आपके जेम में नहीं आता है पैसा डाइरेक्ट मैं बता रहा हूँ आपको याद है मध्यप्रदेश के चुनाओ में मैंने कहा था कुछ भी हो जाए आस्मान फट जाए कर्जा माफ होगा दस दिन में होगा याद है आपको दो दिन में हुआ ना दो दिन में हुआ किया गया मैं जो बोलता हूँ करता हूँ अच्छी तरह सुन लीजे माता है बेने 2019 में कॉंग्रिस पाटी चुनाओ जीतेगी और आप सब के बैंक अकाउंट में हर महीने छे हजार रुपे आएगा साल के बहत्तर हजार पाँच साल के तीन लाग साथ हजार जैसे कर्दमापी की बात की थी वैसे ही मैं यहां से स्टेट से कह रहा हूँ एक गरीब व्यक्ती एक नहीं बचेगा सब के बैंक अकाउंट में बहत्तर हजार रुपे जाएंगे अच्छा यहां बहुत पुर्ष खड़े हैं महिलाई भी है अब मैं आप से कहना चाहता हूँ मुझे गुस्सा मत होना पहले ही बता रहा हूँ बाद में शिकायत नहीं करना पैसा उनके बैंक अकाउंट में जा रहा है महिलाउं के उनसे बात कर लेना उनसे मांग लेना मगर मैं पहले ही बता रहा हूँ पांच करोड परिवानों को पैसा मिलेगा मगर बैंक अकाउंट महिला के बैंक अकाउंट में पैसा जाएगा यह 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 आपसे अच्छा यह आपसे अच्छा पैसा स्तमाल करती है यह जानती है थोड़ी दूर की दृष्टी होती है इनकी देखिए हचनी है यह इनको नरेंद्र मोधी जी ने लाइन में खड़ा किया था अच्छा जब यह आपको पैसा मिलेगा लाइन में खड़े होनी कि कोई ज़रूरत नहीं होगी नरेंद्र मोधी जी ने जो अकाउंट खोले ना उसी में डालूंगा मैं सीधा डाइरेक्ट अच्छा गैस सिलिंडर का कितना पैसा काता है कितना काटा नरेंद्र मोधी जी ने हाफ प्राइस कर दिया गया कितना बढ़ाया वह यह बताओ कितना बढ़ाया कि दुगना कर दिया और भाशन करते हैं मैंने सब महिलाओं को गैस दिलवाई दुगना कर दिया अच्छा चलो किसानों की बात करते हैं कहरोसीन की सबसेटी बंद करती है नरेंद्र मोधी ने अच्छा किसानों की बात करते हैं चोटा सा सवाल अनलम्भानी जेल में बाहर है भार घुम रहे हैं नीरभ मोधी जेल में बाहर है मेउल्चौक्सी अंदर बाहर ललित मोधी अंदर बाहर है ना सब ने कर्जा लिया वापिस नहीं दिया ठीक है अब मद्यप्रदेश का सबसे अमीर लोग कर्जा वापिस नहीं देते हैं हजारों करोड रुपए कर्जा वापिस नहीं देते वो बाहर होते हैं और हिंदुस्तान का किसान मद्यप्रदेश का किसान 20,000 रुपए लेता है कर्जा वापिस नहीं देता वो अंदर हो जाता है क्या यह आपको सही लगता है माता हैं आपको सही लगता ही है हमने मैनिफेस्टों में लिख दिया है 2019 के चुनाओं के बाद हिंदुस्तान का मद्यप्रदेश का कोई भी किसान कर्जा ना लोटाने के लिए जेल में नहीं डाला जा सकेगा कि अचा नरेंद्र मोदी पूछते हैं कभी कभी स्टेज पे आगे पूछते हैं इस में और बात समझ लीजे में थी कोई नि बचेगा राफाईल मामले पे इंक्वाईरी होगी इंक्वाईरी होगी मोदी जी सुन लीजी अच्छी तरह इंक्वाईरी होगी और दो नाम निकलेंगे नरेंद्र मोदी अनिलंबानी अनिलंबानी नरेंद्र मोदी अच्या ब्रश्टचार की बात करतें ना मैं बताता हूं देखो यहां जो युवा आए हैं आप अच्छी तरह सुनों हो भी है कि मडर अक्यूजट अगे मडर अक्यूज़ बीजेपी प्रेसिडेंट अमिच्या अब वाह किया शान है अच्छा जय शाम का जैसा का नाम सुना है जादू गरे जैशा पचास हजार रुपए को तीन महीने में 80 करोर बना दिया उसने खेद देखिए मैं नरेंद्र मोदी को चैलेंज करता हूँ बरश्टा चार की बात करनी है न किसी भी चगे कोई भी टाइम मेरे से डिबेट कर लो मैं चैलेंज करता हूँ नरेंद्र मोदी जी आप आए रेस कॉस रोड में मुझे बुलाना है वहां बुला लीजिये डिवेट करते हैं बरश्टा चार पे हिंदुस्तान में कहो मैं राफाइल के बारे में बोलूँगा फ्रांस के राष्टापती ने जो बोला उसके बारे मैं बोलूँगा 20 मिंट लगेंगे 20 मिंट लगेंगे हिंदुस्तान का प्रदान मंत्री हिंदुस्तान की जनता को अपना चेहरा नहीं दिखा पाएगा अगरते हैं कि डरता है नरेंद्र मोधी डरता है मैं हर मीटिंक में बोल रहा हुई और रश्ट muita करते वार जाओ सामने आजयो सामने दूत का दूत पानी का पानी कर दूँगा त्रोस्ति जजर नहीं दिखा पताएगा नरेंद्र मोधी को कैड कि काम मोधी जी जब आपल जाए पार्मिन धूइस मेंज 1p 10 घंटा चार सवाल पूंचे थे मैंने है चार सब्सक्बिकर बात किनरें नो न गरोड़ीने उनकी रेकॉर्डिंग देखो सवाल के जवाब नहीं दे भाशन दिया कैसे दिया मैं देखता हूँ मैं बताता हूँ मेरा चेहरा देखो कभी इन्नों मोदी जी यूँ देखे कभी यूँ देखे आग में आग नहीं मिलाई क्योंकि चोकिदार चोकिदार अच्छा अब युवाओं की बात करता हूं चौकिदार ने युवाओं को कहा 2 करोड युवाओं को हर साल रोजगार दूँगा अच्छा जबलपूर ओर्डिनेंट फैक्टरी में कितने युवाओं को रोजगार दिया कितनों को दिया 27,000 युवा 24 गंटे में हिंदुस्तान में आज रोजगार खोते हर रोज मैं आपको यहाँ 2 करोड युवाओं का जुटनी बोलूँगा मगर मैं आपको यह पता दूँगा 22,000,000 सरकारी नौकरियां आज खाली है मैंने पता लगा है 22,000,000 युवाओं को कॉंग्रेस पार्टी एक साल के अंदर रोजगार दिलवा देगी 22,000,000 सरकारी नौकरिया दिलवा देगी 10,000,000 युवाओं को पंचायतों में रोजगार दिया जा सकता है दस लाग युवाओं को पंचायतों में कॉंग्रेस पार्टी रोजगार्ट दिलवा देगी अब न्या योजना का जादू समझिए सोच समझ के काम करते हम नरेंदर मोधी जी ने आपके जेब में से पैसा निकाला नोट बंदी की गबबर सिंग टैक्स लागू किया आपके जेब से जैसे पैसा गया आपने माल खरीदना बंद किया महिलाओं ने साड़ी खरीदनी बंद की आपने शर्ट पैंट जूता कंगी टेलेफोन ये सब खरीदना बंद किया खरीदना बंद किया थीक है जैसे ही आपने खरीदना बंद किया हिंदुस्तान की फैक्टरियों ने बनाना बंद किया जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरियों ने बनाना बंद किया फैक्टरियों के मालिकों ने युवाओं को बुलाया का वही आपकी कोई जरूरत ने वापस जाओ बिरोजगारी बड़ी 45 साल सबसे जादा बिरोजगारी आज अब जैसे ही नियाई योजना आपके जिम में पैसा डालेगी 8000 रुपे महीने का, 72000 रुपे साल का वैसे ही आप माल खरीदना शुरू करोगे दुकानदार माल बेचना शुरू करेंगे जैसे ही दुकानों में माल बिकेगा जैसे ही आप लोग माल खरीदना शुरू करोगे वैसे हिंदुस्तान की फैक्टरिया चालू हो जाएंगी जैसे हिंदुस्तान की फैक्टरिया चालू होगी हिंदुस्तान की फैक्टरिया माले घूम घूम के मद्य प्रदेश के युवाओं को ढूंडेंगे कहेंगे बहिया इधर आओ रोजगार की जरुवत है चलो इधर आओ फैक्टरी में काम करो नियाई योजना हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता को जंप स्टार्ट करेगी नियाई योजना का पैसा जैसे एंजिन में पैटरोल जाता है वैसे हिंदुस्तान की अर्ध विवस्ता में हम पैटरोल डाल रहे हैं नियाई योजना डाल शुरू करने के बाद हम चाबी गुमाएंगे धड़ाक से लाखों युवाओं को मध्य प्रदेश में की प्रदेशों में रोजगार मिलेगा बहुत बढ़िया यह कॉंग्रेस पार्टी की सोच हम सोच समझ के काम करते हैं नरेंद्र मोधी जी कहते हैं अच्छा अमिच शा का बेटा अमिच शा का बेटा पचास हजार रुपए को तीन महीन में 80 क्रोड बनाता है और नरेंद्र मोधी देश के बागी युवाओं को कहते हैं आप पकोड़ा बनाओ पकोड़ा बनाओ पकोड़ा क्यों बनाए राफाइल हवाईजास को क्यों ना बनाए और्डिनेंस फैक्ट्री में हिंदुस्तान की रक्षा करने के लिए और्डिनेंस क्यों ना बनाए न नई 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 वो तो सिर्फ अलने लंबानी को जाएगा अपूस्टान की नहीं चाहेगा हिंदुस्तान के जोभाइ隻 आप लोग पकॉड़ा बनाया नहीं ए प餘ाफाइल हाइजाज को हिंदुस्तान का युभा बनाएगा करसे ऑफाइल हवाइजाज के कॉंट्राइक पाइदा हंुदुस्तान को मिलेगा फ्रांस को नहीं मिलेगा कॉंग्रेस पर्टी की सरकार कराएगी आप सब दूर-दूर से आए रात का समय है शाम का समय है दिल से मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूं और देखिए तनकाजी जो है कि इनको आप MP बनाईए यह जबलपूर को बदल सकते हैं बदल सकते हैं 25 साल यहां कुछ नहीं हुआ इनको लाईए और देखिए यह आपके लिए डट के पूरा दम लगा के काम करेंगे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिद